Thank you very much thank you
Thank you so much sir thank you so much जी। आप सबको Navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
आपको भी शुभकामनाएँ। Navratri में आपने इतना बढ़िया गाना दिया, Garba song दिया, प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इसको लिखा, क्या आपको कैसे अप्रोच किया गया PM Modi?
वेल well, uh, हमें I think ये तो माता रानी का गिफ्ट ही है uh, कि सडनली उनको एक कंपोजर चाहिए थे जो कि इंस्टेंटली बना के दे because बहुत कम टाइम था 48 आवर्स दो दिन का टाइम था और uh, उन्होंने तीन चार कंपोजर से बात करी। उन्होंने ये नहीं सोचा कि हम पंजाबी हैं या हम लोग सिख हैं। उन्होंने तो म्यूजिशियन को म्यूजिशियन की तरह देखा, एक इंसान को इंसान की तरह देखा और उन्होंने दो तीन जगह ट्राई करा और हमारा गाना उनको पसंद आ गया। तो कलेक्टिव कलेक्टिव के विजय जी हैं जिनका फ़ोन आया था और उन्होंने कहा कि आप क्या बना पाएँगे? हमने कहा बिल्कुल, अभी हमने सत्य प्रेम की कथा का Music करा है तो क्यों नहीं कर पाएँगे? तो हमने कोशिश करी और रातों रात जाग के मनमीत बताएगा टेक्निकली कैसे कैसे क्या चैलेंजेस आए थे।
जी।
प्रधानमंत्री ने ट्वीट भी किया, आपके गाने को अप्रिशिएट किया।
सर ये बहुत मुझे लगता है कभी कभी हम लोग जैसे आ, सोचते हैं कुछ चीज़ें जो कभी आदमी चाहता है कि भाई ये मैं ऐसा करना चाहता हूँ या ये मेरी प्लानिंग है लाइफ की, सपने हैं, और कुछ चीज़ें कभी ऐसी हो जाती हैं जो आप कभी सोच ही नहीं सकते कि आ, बात सिर्फ एक प्रधानमंत्री जी की नहीं है, मोदी जी हम हमारे बहुत ही मतलब फेवरेट हैं और उनको बहुत ज़्यादा दिल से रिस्पेक्ट और प्यार करते हैं हम, और वर्ल्ड के सबसे मेरे को लगता है नंबर वन पॉपुलर पर्सनैलिटी हैं।
सपना है।
और जब वो अपने Twitter पे वो जब आपको thank you लिखते हैं तो आपको लग, कभी पहले तो लगता है कि भाई ऐसा क्या हुआ, क्या ऐसा क्या क्या ईश्वरी कृपा हुई है कि हमारे साथ ऐसा हुआ है, क्योंकि जिस तरीके से दो दिन के अंदर ये गाना बना और बहुत बार ऐसा भी हुआ कि जैसे कुछ चेंजेस आए, जो गाना वापस गया तो मोदी जी ने लिरिक्स में उनको ट्यून सुन के कुछ चेंजेस करी, तो हमें ऐसा लग रहा था कि हम किसी प्रोफेशनल राइटर के साथ काम कर रहे हैं। तो ये ये एक बहुत ही नया उन, उनका रूप और एक नई साइड है जो मेरे को लगता नहीं है कि दुनिया में किसी ने देखी थी। हम लोग पहले वो लकी लोग थे जिनको वो, वो उनकी साइड नजर आई।
आपको आपको पता है नवरात्रों में वो व्रत रखते हैं, पानी पे रखते हैं और पूरा Garba कितना गुजरात से उनका जुड़ाव है, तरह से फॉलो करते हैं आप उनको?
जी।
जी, हम तो ये कहते हैं कि जैसे Bollywood के स्टार होते हैं, हिंदुस्तान वर्ल्ड के एक सुपरस्टार है, सुपर हीरो हैं वो, जो कि सिर्फ हर जगह आज की डेट में देखा जाए तो हर जगह प्रेजेंट है, गली गली में, नुक्कड़ में, और अब तो उनका टैलेंट लिरिक्स में भी आ गया है, तो वो एक सुपर ह्यूमन ही कह सकते हैं उनको। और वो क्या क्या नहीं करते हैं, वो सुबह चार बजे उठ के उनका रूटीन शुरू हो जाता है और फास्ट रख रहे हैं Navratri पे। तो ये एक मिरेकल ही है जो हमारे देश को गिफ्ट मिला है Narendra Modi जी का।
और ऐसा लगता है कि मतलब ये चीज़ तय है कि दिल से वो बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं अपनी देश से, अपनी कंट्री से और अपने लोगों से, कल्चर से। सिर्फ Navratri और गरबे की बात नहीं है, हमने देखा है कि सारे कल्चर्स और रिलीजन्स को बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और दिल से प्यार करते हैं।
आपकी मुलाकात।
हुई कभी उनसे?
जी, हम लोग एक जगह सदगुरु जी के इवेंट पे दो मिनट के लिए हेलो आई हुई थी, लेकिन ऐसे प्रॉपर मुलाकात नहीं हुई। आप लोगों की दुआ रहेगी तो उनसे ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि उन, वो हमें लगता है कि इंटरनेशनल Prime Minister है। अभी जैसे इसराइल वॉर में नुसरत भरूचा जी भी जैसे अब आई वापस, तो उन्होंने ही यही शुक्राना करा कि हमारा देश कितना सेफ है, हम लोग कितने सुरक्षित हैं। वहाँ वॉर में जो लोगों की हालत हो रही है और you know Modi ji की गवर्नमेंट है जिसकी वजह से आज हम सब सेफ हैं, तो हम मिलना चाहते हैं उनसे और दुआ करते हैं बहुत जल्दी मुलाकात होगी प्रॉपर तरीके से।
तो ये तो चलो गाना उन्होंने लिखा था, और भी हम आपसे देशभक्ति के गीत या और, और देश के लिए कुछ ऐसा आपसे उम्मीद कर सकते हैं भविष्य में?
जी बिल्कुल, हम लोग आ, आ, कोशिश यही करते हैं कि ऐसे मौक़ों पर कोई अच्छी कोई धुन दिमाग में आए और कुछ अच्छे कोई बोल हमको मिल जाएं। और आ, कमाल की बात देखिए, लास्ट ईयर हमने गाना निकाला था शाय मोरा सैया Navratri पे, जो बहुत चला था, मोनाली ठाकुर ने गाया था। और इस बार क्योंकि हमने Garba, Garba का Music सत्य प्रेम की कथा फिल्म के लिए बनाया था, तो आ, मौका नहीं मिला और ख्याल नहीं आया कि भाई अपने एमबी Music के लिए भी कोई Garba का, का सॉन्ग बनाया जाए। और देखिए ना, माता रानी ने खुद चुन लिया हमको, क्योंकि वो चाहती थी कि इस साल भी हमारे एमबी Music पर एक गाना आए। और कभी सपने में नहीं सोचा था कि जब Narendra Modi जी पहली बार ज़िंदगी में सोचेंगे कि मुझे गाना लिखना है, कमर्शियल सॉन्ग, तो वो गाना हमारे पास आ जाएगा। ये कभी-कभी ईश्वरीय कृपाएं होती हैं और माँ बाप का आशीर्वाद होता है कि सलमान खान जी ने भी जब पहली बार सोचा कि गाना गाना है तो किक, किक में हैंगओवर, उनका डेब्यू भी हमारे साथ ही हुआ था। तो ये सारी चीज़ें मेरे को लगता है माँ बाप के आशीर्वाद से होती हैं।
और सर कमाल की बात यह है कि प्योर गुजराती लिरिक्स हैं, उन्होंने लिख के भी गुजराती में भेजा था, हमें ट्रांसलेट करना था, और 48 आवर्स के अंदर हम पंजाबी लोगों को एक प्योर फोक गुजराती ट्यून बनानी थी। हमारी पूरी टीम है, Music टीम Meet Brothers और एम बी एम है हमारी जो एकेडमी है, उसकी टीम ने मिलके जिस तरीके से गाना कंप्लीट करा, we are thankful to our team also and everyone and to all of you.
अभी आप परफॉर्म करने वाले हैं इन दिनों में, Navratri के दिनों में कोई Garba झूम में कहीं लाइव परफॉर्मेंस है आपका कोई?
जी, आज हम वहाँ जा रहे हैं, फाल्गुनी पाठक जी के यहाँ जा रहे हैं, वहाँ पे जाके
ये Garba ज़रूर आज गाएंगे वहाँ पे।
गर, गर, Garba करेंगे और वहाँ वहाँ पे अपीयरेंस देंगे।
तो ये गाना गाने वाले हैं आप वहाँ पे?
बिल्कुल जी, ये तो गाना ही पड़ेगा। अभी गाना आया है तो अब तो हमारी लाइफ के साथ चलेगा। जहाँ जहाँ जब भी Navratri होगी ये गाना तो हम अपने आप गाएंगे ही ज़रूर।
अरे हरमीत जी, मनीष जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपसे बात करने के लिए। Thank you, आपको बहुत शुभकामनाएं।
Thank you so much.
आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you ji, thank you, thank you so much.
Thank you
Navratri की सबको बहुत बहुत बधाई।
जी।
Thank you, thank you.
Thank you.
Stay with the Times of India for news breaks, analysis, interviews, and events. We bring you stories from your neighborhood and from across the globe as well. Subscribe to our YouTube channel. Hit the like button and press the bell icon so you don't miss any of our videos.